So hello everyone, welcome to NORTHEAST PSC। तो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे थाउजेंड इंपॉर्टेंट मैथ के क्वेश्चन, जिसमें कि पहला लेक्चर कंप्लीट हो चुका था, उसमें हम लोग ने कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए थे। अब सेकंड लेक्चर में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर आप लोग ने फर्स्ट वाला लेक्चर नहीं देखा है तो आप यूट्यूब चैनल पर जाके फर्स्ट लेक्चर देख सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आप इस Telegram को स्कैन करके या आप ग्रुप पे भी लिंक, सॉरी डिस्क्रिप्शन में भी लिंक गिवन दिया है, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्री PDF और आपको इसका लेक्चर का लिंक जो है प्रॉपरली वहाँ पे मिलता रहेगा। प्लस में डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप की भी लिंक गिवन दिया है, वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ पे अभी आपको प्रॉपरली मिलता रहेगा, जिससे कोई लेक्चर आपका मिस नहीं होगा। तो ये जो सीरीज़ है आपका थाउजेंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, तो मैथ में थाउजेंड क्वेश्चन सॉल्व कराना मेरे लिए भी बड़ी बात है, क्योंकि ये टाइम टेकिंग है। यहाँ पे कंटेंट बनाना, डिस्कस करना, तो इसका मकसद यही है कि आपके जो भी एग्ज़ाम्स आप दे रहे हैं उन एग्ज़ाम में इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको मिले। तो प्लीज़ मेक श्योर कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो लास्ट तक वीडियो देखें, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो फ़न वीडियो नहीं है, ठीक है, ये वीडियो एंटरटेनमेंट वीडियो नहीं है। ये वीडियो इस पर्पज़ से बनाई जा रही है, ये लेक्चर इस पर्पज़ से बनाया जा रहा है कि आपके एग्ज़ाम में बेनिफिट्स हों, ठीक है। तो समटाइम्स क्या होता है कि हम यूट्यूब जस्ट स्ट्रीमिंगली खोल रहे हैं, यूट्यूब की ही मदद से आप अपने एग्ज़ाम को भी क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को जो बनाने का मकसद है, इस सीरीज़ को बनाने का मकसद है, ये तभी कंप्लीट होगा कि अगर आप इसको देखना स्टार्ट किए तो आप एक कॉपी लेके बैठे हैं, ठीक है, उसमें आपको जो भी इंपॉर्टेंट बात समझ में आ रही है उसको नोट डाउन करते जा रहे हैं और वीडियो को लास्ट तक देख रहे हैं, ठीक है। इस सीरीज को आप पूरा कंप्लीट कर रहे हैं थाउजेंड क्वेश्चन, तभी इसका बेनिफिट है। अदरवाइज़ इतनी बात सुन के ही आप यहाँ से स्किप कर सकते हैं, आपको आगे कंटिन्यू करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसका बेनिफिट आप नहीं उठा पाएंगे डियर, ठीक है। चलिए, तो मैं ये समझता हूँ कि आप लोग इस चीज़ को फॉलो करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोग एट क्वेश्चन डिस्कस कर चुके थे पहले लेक्चर में। इसकी PDF भी मैं आपको ग्रुप पे प्रोवाइड करवा दूंगा, बट अभी नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ कि एटलीस्ट फिफ्टी क्वेश्चन यहाँ पे ऐड हो जाएंगे तब मैं दूंगा इसको। तो फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट होने पे PDF देता जाऊँगा मैं उसको ऐड ऑन करके। तो जो नेक्स्ट PDF होगी वो फिफ्टी और फिफ्टी ऐड होगी हंड्रेड क्वेश्चन की। तो जो लास्ट वीडियो मैं दूंगा उसमें पूरे थाउजेंड क्वेश्चन आपके होंगे। तो देखिए ये क्वेश्चन है कि the smallest number to be added to thousand so that forty five divide the sum exactly, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कुछ नहीं करना है, हम फोर्टी फाइव से डिवाइड करने गए थाउजेंड को, तो टू टाइम में कितना हो रहा है, नाइन्टी हो रहा है, माइनस किया कितना आ रहा है टेन, फिर उतारा जीरो, फिर टू टाइम में कितना हो रहा है, नाइन्टी हो रहा है, ठीक है। तो यूजली कुछ कुछ बुक में अलग तरीका देता है या कुछ कुछ टीचर अलग तरीके बताते हैं। मैं क्या करता हूँ इसमें कि टू टाइम में नाइन्टी हो रहा है तो मैं इसके नेक्स्ट वाले करूँगा, टू नहीं मतलब थ्री टाइम में करूँगा। तो थ्री टाइम में कितना हुआ, वन थर्टी फाइव हुआ, ठीक है। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन कैरी ओवर, फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन। माइनस करने में कितना आ रहा है, माइनस का थर्टी फाइव आ रहा है। तो थर्टी फाइव मैं माइनस पे हूँ, ठीक है। तो अगर मैं थर्टी फाइव यहाँ पे प्लस कर दिया तब मैं पूरी तरह इसको डिवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। तो जो माइनस आता है उसको मैं आंसर करता हूँ, ठीक है। किसी किसी बुक में तरीका ये गिवन देते हैं कि फोर्टी फाइव को आप थाउजेंड से डिवाइड कर रहे हैं, टू टाइम में आपका आ गया नाइन्टी, माइनस किया टेन आपका यहाँ पे बचा, फिर जीरो टू टाइम में नाइन्टी, जैसे नॉर्मली डिवाइड करते हैं, रिमाइंडर आया टेन। तो जो रिमाइंडर आ रहा है उसको आपको क्या करना है, क्वेश्चन से यहाँ से डिवाइड माइनस कर देना, सॉरी। तो फोर्टी फाइव माइनस टेन कितना हो रहा है, थर्टी फाइव। तो यहाँ से भी आंसर आ रहा है। आप दोनों में कोई भी अप्रोच लेके चलिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जहाँ पे कॉन्सेप्ट्स के रिलेटेड बात होती है, कुछ नहीं सॉल्व करना है इसमें आपको। क्वेश्चन है if a number is divisible by both eleven and thirteen then it must be divisible by, फिर इसमें चार ऑप्शन गिवन दिए हैं। तो देखिए कभी भी कोई नंबर अगर किसी दो नंबर तीन नंबर डिविजिबल है तो नंबर उसके एलसीएम से डिविजिबल होना चाहिए, एलसीएम से। तो 11 और 13 का एलसीएम क्या होगा, तो ये दोनों डिफरेंट नंबर्स हैं तो इनका एलसीएम क्या हो जाएगा, जो इनका मल्टीप्लाई है। तो इनका मल्टीप्लाई वाला ऑप्शन क्या है, सी है, तो सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> तो अभी जो सीरीज चल रही है नंबर सिस्टम के अराउंड चल रही है, फिर ऐसा नहीं कि मैं रैंडम क्वेश्चन ले रहा हूँ, तो मैं नंबर सिस्टम के ही क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा आपको, फिर ऐसे आगे मैं बढ़ूंगा कुछ डिफरेंट टॉपिक में, तो सर थाउजेंड क्वेश्चन में आपके लगभग लगभग मैथ के सारे टॉपिक्स इसमें कवर हो जाएंगे। यहाँ पे कह रहा है इफ़ स्टार मतलब कोई एक डिजिट होता होगा, five eight two four star is divisible by eleven, then star की वैल्यू क्या है ये बताना है। तो five eight two four, let से हम स्टार को एक्स बोल देते हैं, एक्स है, ये इलेवन से डिविजिबल है। तो इलेवन की डिविजिबिलिटी का तरीका ये होता है कि जो अल्टरनेट डिजिट हैं इनका जो सम होगा और जो रिमेनिंग डिजिट है इनका जो सम होगा, इन दोनों का जो डिफरेंस लिया जाएगा वो इलेवन से डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ सम कितना है, तो एट प्लस फोर कितना है, ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस, अब इनका सम देखिए क्या है तो फाइव टू सेवन हो गया, और ये आपका कितना हो गया, एक्स हो गया, तो सेवन प्लस एक्स, ठीक है। अब यहाँ माइनस में अगर अंदर खोल लेता हूँ तो twelve minus seven minus x, तो ट्वेल्व में सेवन गया कितना, फाइव माइनस एक्स, तो जो फाइव माइनस एक्स हुआ वो इलेवन से डिविजिबल होना चाहिए। तो देखो इलेवन की डिविजिबिलिटी में वन टाइम में इलेवन होता है, ठीक है। तो अगर मैंने इलेवन यहाँ पे कर दिया तो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, इलेवन प्लस फाइव सिक्सटीन। अब कोई एक सिंगल डिजिट सिक्सटीन नहीं हो सकता ना, भाई यहाँ तो एक सिंगल डिजिट कोई होगा ना और आपका ऑप्शन भी मैच नहीं कर रहा है, तो 11 का वन टाइम नहीं, 11 का जीरो टाइम कितना होगा, जीरो होगा। तो मेरे को वन टाइम 11 नहीं करना है, मेरे को क्या करना है, जीरो टाइम क्या हो जाएगा, जीरो, जीरो रखना है यहाँ पे। तो इससे मेरा एक्स क्या हो जाएगा, 5, जो कि ऑप्शन मैच कर रहा है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं 11 नहीं करूँगा, मेरे को क्या करना है, जीरो करना है, ठीक है। तो 11 क्यों नहीं करना है, मैंने उसका भी रीज़न दिया ताकि आपके दिमाग में क्लियरिटी रहे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अब कह रहा है question <clears throat> sum of all natural numbers between 100 and 200 which are multiples of 3, जो कि 3 के मल्टीपल हैं। तो देखिए 100 जो होगा वो तो 3 के मल्टीपल होगा नहीं, क्योंकि सम ऑफ डिजिट कितना आ रहा है 1, 101 भी नहीं होगा क्योंकि सम ऑफ डिजिट कितना आ रहा है 2, 102 होगा। तो 102 पहला नंबर है जो 3 से आपका मल्टीपल है 3 से। फिर नेक्स्ट क्या हो जाएगा, तो 3 0 105, 108, ऐसे लास्ट क्या होगा, तो 200 तो नहीं होगा क्योंकि 200 का सम कितना आ रहा है 2, 199 भी नहीं होगा क्योंकि 199 में कितना सम आ रहा है, तो 9 प्लस 9 18 प्लस 1 19 नहीं होगा, 198 तो 9 प्लस 10 प्लस 8 कितना हो गया 18, 18 जो होता है 312 में आ रहा है, तो 198 जो होगा वो आपका 3 का मल्टीपल होगा। तो ये सारे नंबर्स हैं। अब बताना है इनका सम, ठीक है। तो इनका सम कैसे बताएं, तो बेसिकली सबसे पहले तो हमको, अगर मैं सम का फॉर्मूला आप लोगों को बताऊं तो सम का फॉर्मूला होता है S N equal to N by two bracket में टू ए प्लस में N minus one into D, जहाँ पे एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स कि इसमें कितने टर्म्स होंगे, ए होता है फर्स्ट टर्म, जैसे ये फर्स्ट टर्म 102 है, डी होता है कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस क्या चला है 3 का। अब यहाँ पे हमको ये नहीं पता है कि एन क्या है, तो एन निकालने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे एन निकालने के लिए एक फॉर्मूला और यूज किया, A N equal to A plus N minus one into D. तो ए एन की वैल्यू कितनी है 198 इक्वल टू ए कितना है 102 प्लस में एन माइनस वन और डी कितना है आपका, डी आपका है 3, ठीक है। तो 102 को पहले तो यहाँ लेके आओ, तो 198 minus 102 equal to three N minus three. तो 198 102 गया तो 8 में 2 गया 6, 9 में 0 गया 9, 1 1 गया 0, माइनस थ्री यहाँ पे चला गया तो plus three equal to three N. तो ये हो गया आपका 99, तो 99 इक्वल टू थ्री एन। 3 से 99 को काटा कितना आ रहा है 33, तो एन की वैल्यू कितनी आ रही है 33, एन की वैल्यू आ रही है 33। अब एन की वैल्यू 33 यहाँ पे पुट कर दिया, तो 33 डिवाइड बाई 2, टू ए तो 2 इंटू 102 प्लस 33 में 1 गया कितना 32 और डी कितना है 3, ठीक है। तो 33 डिवाइड बाई 2 यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो वन जीरो टू इंटू टू कितना हो जाएगा आपका, तो ये हो जाएगा आपका टू जीरो फोर, और थर्टी टू का ट्रिपल कितना हो जाएगा, थ्री का डबल सिक्स और थ्री इंटू थ्री नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो थ्री थ्री इंटू, अब इसको जोड़ो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका थ्री हंड्रेड बाई टू, ठीक है। तो देखो अगर मैं इसको डायरेक्टली यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ तो थर्टी थ्री का थ्री टाइम कितना हो जाएगा, ninety nine hundred divide by two, तो टू से काटे कितना हो जाएगा, तो फोर टाइम में एट, नाइन टाइम में एटीन, फाइव जीरो, तो फोर नाइन फाइव जीरो आपका आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। Now next question, next question है sum of the squares of three consecutive natural numbers is two zero three zero, then what is the middle number, ठीक है। देखो कॉन्जिक्यूटिव नंबर जब भी बोला जाए तो आपको एक लेना है x, तो x का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब थ्री बोल रहा है तो इस बेटर आप क्या लो, एक लो x माइनस वन, एक लो x, एक लो x प्लस वन, अगर थ्री बोल रहा है, ठीक है। ये कॉन्जिक्यूटिव है, लगातार है, ठीक है, ये कॉन्जिक्यूटिव है। मान लो मैं कह रहा हूँ x मेरा फाइव होता होगा मान लो, तो फाइव में वन गया कितना, फोर, फाइव वन जोड़ा कितना, सिक्स, तो ये लगातार है ना, ठीक है। तो अपनी बात बैठ रही है। अब क्या करा है, इनके जो स्क्वायर्स का समय वो टू जीरो थ्री जीरो है, तो x माइनस वन का स्क्वायर किया, x का स्क्वायर किया, x प्लस वन का स्क्वायर किया, इक्वल टू कितना है टू जीरो थ्री जीरो। तो x माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो a माइनस बी का स्क्वायर, तो a square plus b square minus two a b, minus two into x into one कितना हो जाएगा, minus two x plus x square, a minus b का स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू ए बी, तो two into x into one कितना, two x equal to two zero three zero. अब मैंने ये ऐसा क्यों एज्यूम किया, क्योंकि देखो मेरा माइनस टू एक्स और टू एक्स कट गया, तो मेरा क्वेश्चन और आसान हो जाएगा। तो x square x square x square कितना हो गया, three x square, one square one होता है, वन स्क्वायर वन होता है, तो वन प्लस वन कितना हो गया, टू, इक्वल टू कितना हो गया, टू जीरो थ्री जीरो। तो three x square equal to कितना हो जाएगा, two zero two eight. X square कितना हो जाएगा, two zero two eight divide by three, three से काटा तो थ्री सिक्स जा एटीन, बचा टू, टू और टू ट्वेंटी टू होता है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, ठीक है। इसके बाद बचा कितना एटीन, थ्री सिक्स जा होता है एटीन, तो सिक्स सेवेंटी सिक्स जो होता है आपका वो ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर होता है, ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स जो आपका ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू क्या हो गई ट्वेंटी सिक्स, और ट्वेंटी सिक्स मिडिल नंबर है तो ट्वेंटी सिक्स आपका करेक्ट हो जाएगा।
अब देखो इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं ये एक सीरीज टाइप क्वेश्चन होते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जैसे कह रहा है one minus one by three into one minus one by four into, ये क्वेश्चन लगा इंटू साइन होता है, one minus one by five, ऐसे ये कंटिन्यू चलेगा। तो देखिए one minus one by three क्या है, तो थ्री वन जा, इसको सॉल्व करने का तरीका थ्री वन जा थ्री, इसमें इसको क्या करना है, ऊपर वाले को घटा देना है, क्योंकि माइनस का साइन घटा देना है। तो थ्री वन जा थ्री माइनस वन कितना टू, तो टू बाई थ्री इसका आंसर आ रहा है। इंटू इसका आंसर क्या है, तो फोर वन जा फोर माइनस वन कर दिया कितना हो गया, तो फोर वन गया थ्री, डिवाइड बाई क्या है फोर, तो थ्री बाई फोर इसका आंसर है। ऐसे इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो फाइव वन जा फाइव, ऊपर वाले वन को घटाया तो फाइव वन गया फोर, तो फोर बाई फाइव, ऐसे कंटिन्यू चलेगा। ऐसे इसको सॉल्व करिए तो एन इंटू वन कितना एन, एन में वन घटाया तो n minus one divide by n. अब अगर आप यहाँ पे नोटिस करिए तो ये देखो ये थ्री से थ्री कट रहा है, फोर से फोर कट रहा है, ऐसे फाइव से कट जाएगा, सब कट जाएगा, एन माइनस वन से इसके पहले वाले टर्म कट जाएगा। तो कुल मिला क्या होता है, जो पहले वाले टर्म का ऊपर वाला और लास्ट वाले टर्म का नीचे वाला बचता है बस, बाकी सब कट जाते हैं। तो आंसर कितना बन गया टू बाई एन, आंसर कितना बन गया two by n, B option आपका करेक्ट है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि इनमें से जो स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन है वो क्या है, स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन, ठीक है, इनमें से स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन क्या है आपको ये बताना है। तो देखिए सबसे पहले तो ये जो दो फ्रैक्शन मेरे को दिख रहे हैं, इन दो फ्रैक्शन में मेरे को बताना बहुत आसान है कौन स्मॉलेस्ट है, क्योंकि इनका जो डिनोमिनेटर सेम है। तो जब डिनोमिनेटर सेम हो, जिसका न्यूमरेटर छोटा वो स्मॉलेस्ट होता है। तो seven by eleven, eleven by thirty, sorry seven by thirteen, eleven by thirteen में सेवन बाई थर्टीन छोटा होगा। तो मैं इलेवन बाई थर्टीन को पिक्चर से बाहर कर सकता हूँ, क्योंकि जब स्मॉलेस्ट नहीं है तो स्मॉलेस्ट की रेस में होगा ही नहीं, ठीक है। अब मेरे को इन तीनों में चेक करना है स्मॉलेस्ट कौन होगा, eight by fifteen, fourteen by thirty three और सेवन बाई थर्टीन। तो इसमें चेक करने का तरीका क्या है कि मैं इनका एलसीएम लेता हूँ, तो ये सारे डिफरेंट नंबर्स हैं तो एलसीएम जो होगा मल्टीप्लाई ही होगा। तो fifteen to thirty three into thirteen, ठीक है। अब देखिए फिफ्टीन से फिफ्टीन कट जाएगा, फिफ्टीन से फिफ्टीन कट जाएगा, तो ये जो दोनों का नंबर है इसका मल्टीप्लाई एट से होगा, तो eight into thirty three into thirteen, ठीक है, कॉमा, ऐसे थर्टी थ्री से थर्टी कट जाएगा तो ये इसका मल्टीप्लाई जो होगा fourteen into fifteen into thirteen से होगा, ठीक है। ऐसे थर्टीन से थर्टीन कट जाएगा तो इसका multiply seven into fifteen into thirty three होगा। एक तरीका तो ये है। अब इसमें इन तीनों में मल्टीप्लाई करके देखेंगे, जो छोटा होगा इन तीनों में देखेंगे जो छोटा होगा वो वाला आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, जो छोटा होगा वो वाला आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप आंसर खुद निकाल सकते हैं, एक तरीका तो ये हो गया, ठीक है। अब जो दूसरा तरीका जो बताने जा रहा हूँ वो ये है कि आप दो दो का गेम खेलो, ठीक है। पहले आप ये चेक करो कि एट बाई फिफ्टीन और फोर्टीन बाई थर्टी थ्री में कौन छोटा है, ये चेक करो। इसको चेक करने का तरीका बहुत आसान है।
कि आप सिंपल क्या करो, इनका क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो 8 और 33 का क्रॉस मल्टीप्लाई, तो 8 थ्री जा कितना होता है 24, 2 कैरी ओवर, 8 थ्री जा 24 प्लस 2 26, 264 आ रहा है। अब 15 टू 14 करिए, ठीक है, तो 15 फोर जा कितना होता है 60, 6 कैरी ओवर, 15 प्लस 6 कितना होता है 21, 210। तो ये क्लियर हो गया कि इन दोनों में <clears throat> 264 210 में 210 आपका जो है छोटा है, 264 बड़ा है, ठीक है। तो 210 छोटा है, इसका मतलब इन दोनों में क्या हो गया, एट बाई फिफ्टीन बड़ा है और fourteen by fourteen by thirty three छोटा है। तो आपकी पिक्चर में एट बाई फिफ्टीन भी बाहर हो गया क्योंकि ये बड़ा है, ठीक है। अब मेरे को बचा कि मेरे को इन दोनों में देखना है कि इन दोनों में कौन छोटा है। तो फोर्टीन बाई थर्टी थ्री और सेवन बाई थर्टीन, अब इन दोनों में चेक करना है कि कौन सा छोटा है। तो सबसे पहले मैं क्या बताया, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, ठीक है। तो फोर्टीन थ्री जा कितना होता है फोर्टी टू, टू लिखा फोर कैरी ओवर, फोर्टीन वन जा फोर्टीन प्लस थ्री कितना सेवनटीन, तो वन सेवेंटी टू हुआ। इसको मल्टीप्लाई करिए, सेवन थ्री जा कितना हुआ ट्वेंटी वन, तो टू कैरी ओवर, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस टू कितना हो गया ट्वेंटी फोर। तो देखिए टू फोर्टी वन बड़ा है, वन सेवेंटी टू छोटा है, ठीक है। तो इसका मतलब सेवन बाई थर्टीन बड़ा है, ठीक है। तो सेवन बाई थर्टीन बड़ा है तो छोटा क्या हो गया फोर्टीन बाई थर्टी थ्री, ठीक है। तो फोर्टीन बाई थर्टी थ्री क्या हो गया, सबसे छोटा हो गया। तो एक तरीका ये होता है कि आप दो दो को यहाँ पे गेम खेलिए, उनमें से पता लगाइए कौन छोटा है, जो जो छोटा हो जाएगा उसका नेक्स्ट से देखिए, ठीक है। एक दूसरा तरीका मैं बताया वो क्या होता है कि आप सीधे यहाँ पे क्या करिए, एलसीएम लीजिए। एलसीएम में जिसका न्यूमरेटर आपका बड़ा होगा तो सबसे बड़ा होगा, जिसका न्यूमरेटर छोटा होगा सबसे छोटा होगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। यूजली जब आप डिवाइड वगैरह करते हैं तो आपको पता है कि ये आपका डिवीज़र होता है, ठीक है। इसके बाद आपका जो यहाँ पे आंसर आता है क्वोशेंट होता है, ठीक है, ये आपका डिविडेंड होता है, उसके बाद यहाँ पे आपका रिमाइंडर आता है, ठीक है। तो लॉ ये बोलता है भाई, जो रूल ये बोलता है कि divisor, divisor into quotient into quotient plus में रिमाइंडर, जो रिमाइंडर आया उसको जोड़ दो, तब आपका बनता है डिविडेंड, तब आपका क्या बनता है डिविडेंड, ठीक है, क्लियर। तब आपका क्या बनता है डिविडेंड। अब यहाँ पे कह रहा है जो डिवीजर है <clears throat> जो डिवीजर है वो 25 टाइम्स है क्वोशेंट एंड 5 टाइम्स रिमाइंडर है। अब यहाँ क्वोशेंट वैल्यू गिवन दिया है 16, तो देखिए डिवीजर क्या हो जाएगा, तो डिवीजर को मैं स्मॉल डी से दिखा रहा हूँ और डिविडेंड को मैं कैपिटल डी से दिखा रहा हूँ, ठीक है, डिविडेंड को। तो डिविजर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव टाइम्स कोसेंट है, तो ट्वेंटी फाइव इंटू क्यू, कोसेंट कितना है सिक्सटीन, तो ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्सटीन कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ से मेरा डिविजर आ गया, डिविजर की वैल्यू कितनी है फोर हंड्रेड, ठीक है। अब डिविजर जो कह रहा है वो है फाइव टाइम्स ऑफ रिमाइंडर, मुझे रिमाइंडर नहीं पता है, बट डिविजर जो है फाइव टाइम्स ऑफ रिमाइंडर है, रिमाइंडर आर हो गया, ठीक है। तो डिविजर अगर फोर हंड्रेड है तो यहाँ से मैं रिमाइंडर की वैल्यू भी निकाल सकता हूँ, कैसे, फाइव से फोर हंड्रेड काटा कितना आ गया एट्टी, तो एट्टी मेरा क्या है रिमाइंडर है। अब मेरे को तीनों पता चल गए, डिविजर है फोर हंड्रेड, क्वोशेंट गिवन दिया है सिक्सटीन और रिमाइंडर कितना है एट्टी, ठीक है। अब कह रहा है डिविडेंड क्या है, तो डिविडेंड का फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया ये। तो क्या करना है, डिविजर आपका एट्टी, सॉरी डिविजर आपका फोर हंड्रेड है, फोर हंड्रेड इंटू क्वोशेंट कितना है सिक्सटीन और रिमाइंडर कितना है एट्टी, ठीक है। सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर डबल जीरो तो सिक्सटी फोर हंड्रेड प्लस एट्टी, तो सिक्स फोर एट जीरो आपका आंसर, सिक्स फोर एट जीरो कितना हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं तक रखेंगे, इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। तो डेली आपका ग्यारह बजे आपका लेक्चर अपलोड होगा और संडे को नहीं अपलोड होगा, Monday to Saturday daily upload होगा ग्यारह बजे, ठीक है। तो जैसे लेक्चर अपलोड हो आप इसको जल्दी से जल्दी फिनिश कर लीजिए, ठीक है। कोशिश ये करिए कि आप स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक मेरे साथ ये सारे क्वेश्चन कर लीजिए, ठीक है। तो ये करने के बाद आप सेंट्रल एग्ज़ाम, स्टेट एग्ज़ाम, जो भी एग्ज़ाम देंगे तो वहाँ पे इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ये मेरी गारंटी है। चलिए फिर आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। Thank you so much for your time, thank you all of you.